Hello friends, welcome back in YCP English Mantra. दोस्तों, आज आपको हम इस वीडियो में सिखाने वाले हैं एक और advance structure. तो आइए देखते हैं वो advance structure क्या है। हमें अपने डेली लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलने होते हैं, जैसे जितना पीना है पी लो, जितना नाचना है नाच लो, जितना सोना है सो लो, तुम जितना चाहो उतना खा सकते हो। तो ऐसे सेंटेंसेस जहाँ पर आपको मिलता है जितना या फिर तुम जितना चाहो, तो वहाँ पर हम जिस advance structure का यूज करते हैं वो है as much as you want. इसका हिंदी मीनिंग होता है तुम जितना चाहो। आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले सेंटेंस आएगा। अगर हमारा सिर्फ वर्ब आया है सेंटेंस में तो वर्ब लिखेंगे, इसके बाद लिखेंगे as much as you want. आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। जितना पीना है पी लो, drink as much as you want, drink as much as you want. जितना खाना है खा लो, eat as much as you want, eat as much as you want. जितना सोना है सो लो, sleep as much as you want, sleep as much as you want. जितना रोना है रो लो, weep as much as you want, weep as much as you want. जितना हंसना है हंस लो, laugh as much as you want, laugh as much as you want. तो फ्रेंड्स, अभी आपने सारे सेंटेंस में देखा कि बस वर्ब आया था तो हमने वर्ब लगाया और इसके बाद हमने लिख दिया as much as you want. आइए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। तुम जितना चाहो उतना खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें सेंटेंस आया है तुम खा सकते हो, तो पहले हम सेंटेंस लिखेंगे, बाद में लिखेंगे as much as you want. आइए इसका इंग्लिश बनाते हैं। You can eat as much as you want, you can eat as much as you want. तो यहाँ पर पहले हमने सेंटेंस लिख दिया तुम खा सकते हो, you can eat as much as you want, यानी तुम जितना चाहो। नेक्स्ट, तुम जितना चाहो उतना कमा सकते हो, you can earn as much as you want, you can earn as much as you want. That's it friends, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आइए करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, तुम जितना चाहो उतना अंग्रेजी बोल सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस सेंटेंस का ट्रांसलेशन क्या होगा आप सभी लोग कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then, bye bye, take care, keep learning, have fun.